अप लोग कैसे हैं और हम इस समय पोँच चके हैं राम बाग घाट और तो यहां पर पिता जी भी साथ हमें आए हैं और ऊपशन करने के लिए तो इदर आप देख सकते हैं इधर घाट है जो कि यहां पर लोग हशनान करते हैं और उसके बाद समाधी बाबा का दर्शन करते हैं लोग और यह रही सीड़ियां और यहां पर कुछ नए काम भी होगे देख सकते हैं पहले यह रेलिंग नहीं थी जो की स्टील की रेलिंग लग चुकी और इधार भी लगी हुई है सीड़िया देखी रहे हैं आप लोग और यह रहे हमारे पिता जी और तो हाँ पानी जल चड़ा बखाती है चड़कने के लिए उपर ठेक लग कि आवाते हैं तो अभी हम में जल भरने के लिए जा रहे हैं और तो फ्रेंट साब देख सकते हैं हमने जल ले लिया है और इस जल को हम पिताजी को दे देंगे चड़केंगे और नहा के आए हम लोग आए हैं तो चड़क के दर्शन कर लेंगे अला है तो अधर इस साज तो जल रहिल पानी पानी दिखाई दे रहा है और उस थरप रेथी रेथ दिखाई दे रहा है, उधर सूख गया है, और रेथी रेथ दिखाई दे रहा है, तो इधर रहे हैं, मंदिर, समाधी बाबक का, समाधी बाबक मंदिर हैं ना, तो समाधी बाबक का मंदिर हैं, और देख सकते हैं, बहुत ज्यादा महत्रा में बिरिच लगे अधर भी मंदिर है यहां पे हमेशा गर्मी के समय भी भी छाओं रहता है और यह रहा मंदिर प्रविश द्वार इसके अंदर मंदिर है तो अभी हम चलते हैं आपको दिखाते हैं हाँ हाँ जोता निकाल दे तो हम अभी यहां पे जोते को निकाल देते हैं और चलते हैं अंदर जय समादी भाव महराज की जय तो यह देख सकते हैं अगन्टी लगए है और यह रहा है समादी भावा का मंदिर यह मंदिर जो कि अभी बंद है तो सुबह के टाइम खुलता है और लोग दर्शन करते हैं अदर कुछ चित्र बंदाएं गए फिर इस अधर कुछ चेत्र बे बनाए गए और दर्शन हम लोग दर्शन कर चुके हैं और तो अभी लोग यहां से निकलेंगे अभी हम निकलने वाले थे और हमें मिल गया परसाथ और परसाथ को ग्रांड करेंगे खाने तो तो फ्रेंट्स परसाथ खाने के बाद और हम लोग यहां से निकल रहे हैं और अभी हमने निकलने के जूता तो हम इसको पहनेंगे तो फ्रेंट्स अभी हम बाहर निकल चुके हैं और यह रही हमारी बाइक और अब यहां से हम चलते हैं रामभाग घाट देशन करके तो हमें जाना है अपने मामा की है और मामा क्यांस साम को निकल लेंगे घर यह जो जो चाहर हम जो जाए लेंगे जरते हैं